News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। rjd को बोचहा में जीतने से अब कोई नहीं रोक सकता। बता दें कि बाईसवें राउंड की जो काउंटिंग है वो पूरी हो चुकी है और बाईसवें राउंड के बाद अगर हम तस्वीरों की बात करें, रुझान की बात करें तो पचहत्तर हजार पार कर चुका है rjd और यही वजह है कि amar paswan आप बोचहा से जीतते हुए नजर आ रहे हैं। कुल मिलाकर इस रेस में rjd अब इतनी आगे निकल चुकी है कि इस रथ को कोई नहीं रोक सकता। हालांकि बीच में rjd और बीजेपी के बीच सीधी टक्कर देखने को मिल रही थी, लेकिन अब ये फासला धीरे-धीरे करके और भी ज्यादा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। बाईसवें राउंड तक की जो काउंटिंग है वो पूरी हो चुकी है और अब सिर्फ तीन राउंड की काउंटिंग होनी बाकी है। चूंकि पच्चीस राउंड की काउंटिंग कुल मिलाकर होनी थी, जिसमें से बाईस राउंड की जो काउंटिंग है वो खत्म हो चुकी है और बाईस राउंड के बाद क्या कुछ तस्वीरें बोचहा से देखने को मिली है ये अगर हम आपको बता दें तो amar paswan जो कि rjd के कैंडिडेट है उन्हें पचहत्तर हजार सात सौ साठ वोट मिले हैं। वहीं बेबी कुमारी बीजेपी की कैंडिडेट, उनकी अगर हम बात करें तो इकतालीस हजार पर इस वक्त बेबी कुमारी चल रही हैं। वहीं गीता कुमारी जो कि वीआईपी की हैं, छब्बीस हजार छह सौ बयालीस वोट गीता कुमारी को मिले हैं। तो जो बढ़त है वो rjd ने लगातार बनाकर रखी हुई है। खास करके अगर हम समीकरण की बात करें तो इस बार जो तस्वीरें बोचहा से देखने को मिली है इससे ये तो साफ हो रहा है कि tejashwi yadav को ए टू जेड का साथ मिला है और ये दावे भी लगातार tejashwi yadav कर रहे थे कि अब हमें सिर्फ एम वाई समीकरण पर नहीं बल्कि बाकी चीजों पर भी फोकस करना है, बाकी लोगों को भी आगे लेकर चलना है और यही असर होता हुआ नजर आया है बोचहा में। तस्वीरें tejashwi yadav के फेवर में, amar paswan के फेवर में, जीत को लेकर कोई भी जो कमी है वो tejashwi yadav ने नहीं छोड़ी। लगातार चुनावी सभा उनकी तरफ से किए जा रहे थे, चुनावी प्रचार उनकी तरफ से किए जा रहे थे और आखिरकार हुआ भी कुछ ऐसा ही, क्योंकि जो नतीजे बोचहा से देखने को मिल रहे हैं, जो तस्वीरें सामने आई है वहां पे बाईसवें राउंड के बाद भी ये जो बढ़त है वो rjd ने अपनी बनाकर रखी हुई है। फासला काफी ज्यादा है rjd और बीजेपी के बीच। अगर हम अंतर की बात करें तो चालीस हजार से ज्यादा वोटों का अंतर rjd और बीजेपी के बीच देखने को मिल रहा है। तो बड़ी बढ़त rjd के लिए, tejashwi yadav के लिए जश्न का माहौल है, मिठाइयां खिलाई जा रही है, ढोल नगाड़े बजाए जा रहे हैं। प्रचंड जीत हुई है बोचहा उपचुनाव से rjd की और इसी से अब आगे का जो रास्ता है वो भी tejashwi yadav तय करेंगे और इसी बोचहा उपचुनाव में जीत को लेकर आगे अपनी रणनीति, अपनी प्लानिंग tejashwi yadav की तरफ से बनाई जाएगी। ऐसे में आगे भी तीन राउंड की क्या कुछ तस्वीरें देखने को मिलती है, क्या कुछ नतीजे वहां से सामने आते हैं, ये तमाम जानकारी पल पल की अपडेट्स news4nation आप तक सबसे पहले पहुंचाएगा। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप जुड़े रहिए news4nation के साथ। नमस्कार।